मैं हूं आपके साथ आयुष्मा और आपने लॉग इन किया है FilmiBeat. सलमान खान के शो Bigg Boss 10 को अगर याद करें तो कंटेस्टेंट रही Bani J को भुलाया नहीं जा सकता। Bani J पिछले दिनों अपने बॉयफ्रेंड Yuvraj Thakur को लेकर चर्चा में थी। खबरों के मुताबिक बानी ने अपने सभी रिश्ते खत्म करते हुए अपने बॉयफ्रेंड Yuvraj Thakur से breakup कर लिया था, लेकिन अब इस प्यार भरी कहानी में ट्विस्ट आ गया है। खबर है कि बानी और युवराज में पैचअप हो गया है। दरअसल बानी ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ तस्वीरें शेयर की हैं। इन तस्वीरों में दोनों एक साथ एक दूसरे के बेहद करीब नजर आ रहे हैं। ऐसा लगता है कि बानी अपने रिलेशनशिप को एक और मौका देना चाहती हैं। बानी युवराज एक ही जिम में मिले थे। फिटनेस में दिलचस्पी के चलते ये दोनों एक दूसरे के करीब आ गए थे। एक दूसरे को डेट करने के बाद पिछले दिनों दोनों का breakup हुआ था, तो बानी ने अपने Twitter और इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक अजीब सा मैसेज पोस्ट किया था। और तो और कुछ समय पहले बानी के बॉयफ्रेंड युवराज ने लाइव चैट के दौरान अपने फैन को खुलासा करते हुए कहा था कि मैं अभी सिंगल हूं। युवराज के इस लाइव चैट के बाद बानी ने अपनी तरफ से social media पर अजीब सा मैसेज पोस्ट करते हुए चौंका दिया। इसके बाद उनके breakup की खबरें social media पर छाई रहीं। Breakup के बाद ये भी खबर तेज हो गई थी कि breakup के पीछे Bigg Boss contestant Jason Shah का हाथ है। आपको बता दें कि उस दौरान बानी जेसन एक दूसरे के करीब आ गए थे और बिग बॉस घर के बाहर भी दोनों टाइम बिताते दिख रहे थे। शायद यही वजह थी कि युवराज ने बानी से breakup कर लिया था। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। टेलीविजन और बॉलीवुड की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहिए FilmiBeat.